E-commerce की सेल के चलते कारोबार में नुकसान से परेशान अब देश भर के व्यापारी अमेजन और फ्लिपकार्ट समेत सभी ई-कॉमर्स कंपनियों के खिलाफ राष्ट्रवादी युद्ध करने जा रहे हैं। कनफेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया ट्रेडर्स यानी C A I T ने यह ऐलान किया है। C A I T ने कहा है इसमें विरोध केवल उन कंपनियों का किया जाएगा जो भारत सरकार की एफ डी आई पॉलिसी का उल्लंघन कर रही हैं। कैट का कहना है ये कंपनियां देश के रिटेल बाजार को तहस नहस करने में लगी हुई हैं। कैट ने इस मुद्दे को देश के सात करोड़ व्यापारियों के अस्तित्व को बचाने की लड़ाई करार दिया है। दरअसल ये लड़ाई बीते कई साल से जोर पकड़ रही थी। व्यापारी संगठनों के दबाव में बीते साल दिसंबर में सरकार ने ई-कॉमर्स कंपनियों के डिस्काउंट से जुड़ी पॉलिसी का ऐलान किया था। इसके बाद उम्मीद लगाई जा रही थी कि ऑनलाइन कंपनियों के गैर वाजिब डिस्काउंट बंद हो जाएंगे, लेकिन इस बार फेस्टिव सीजन में जिस तरह से ई-कॉमर्स कंपनियों की बिक्री ने रफ्तार पकड़ी, उसके बाद व्यापारी संगठनों ने इन पर सरकारी नीतियों के उल्लंघन का आरोप लगाया। इसी मुद्दे पर C A I T ने केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल के पास ई-कॉमर्स कंपनियों के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई। वाणिज्य मंत्रालय ने शिकायत पर कार्रवाई करते हुए अमेजन और फ्लिपकार्ट से जवाब भी तलब किया है। C A I T ने राजस्थान हाईकोर्ट की जोधपुर बेंच में भी इस मुद्दे पर एक याचिका डाल रखी है, लेकिन C A I T का आरोप है इसके बावजूद अमेजन और फ्लिपकार्ट का कारोबारी ढांचा पहले की तरह ही जारी है। इस तरह से इन ई-कॉमर्स कंपनियों पर C A I T ने पहले की तरह ही अपने पोर्टल पर लागत से भी कम मूल्य पर माल बेचने, उत्पादों पर भारी छूट देने, पोर्टल पर होने वाली बिक्री को नियंत्रित करने, अपनी पसंद के विक्रेताओं को अपने पोर्टल पर ज्यादा ऑर्डर देने और बाजार में कीमतों को प्रभावित करने से पीछे न हटने के आरोप लगाए हैं। C A I T का कहना है कि यह मुद्दा देश के रिटेल व्यापार के लिए बेहद बड़ा और गंभीर होता जा रहा है। आंदोलन की रूपरेखा तय करने के लिए C A I T ने दस नवंबर को नई दिल्ली में अपने नेशनल गवर्निंग काउंसिल की इमरजेंसी बैठक बुलाई है। इसमें देश के सभी राज्यों के व्यापारी नेताओं के शामिल होने का दावा किया जा रहा है। इस आंदोलन के तहत C A I T आंदोलन के अलग अलग चरणों में तेरह नवंबर को देश भर में लोकसभा और राज्यसभा के सभी सांसदों को ज्ञापन देगी। बीस नवंबर को देश के अलग अलग राज्यों में लगभग दो सौ शहरों में धरने आयोजित किए जाएंगे। पच्चीस नवंबर को देश के पाँच सौ से अधिक जिलों में व्यापारी मार्च निकाले जाएंगे और जिला कलेक्टर को प्रधानमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा जाएगा। ई-कॉमर्स कंपनियों के अनैतिक व्यापार के खिलाफ देश के लगभग एक हजार से अधिक शहरों में विरोध मार्च निकाला जाएगा। दो दिसंबर को देश के सभी राज्यों की राजधानी में व्यापारी रैली आयोजित की जाएगी, जिसमें राज्य भर के हजारों व्यापारी शामिल होंगे। उसी दिन कैट प्रतिनिधिमंडल सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों को ज्ञापन देगा। इस मुद्दे पर देश के सभी प्रमुख व्यापारियों की एक रैली दस दिसंबर तक दिल्ली में होगी, जिसमें देश भर से हजारों व्यापारी शामिल होंगे। वहीं जनवरी में दिल्ली में एक तीन दिवसीय राष्ट्रीय अधिवेशन होगा, जिसमें देश भर के दस हजार से ज्यादा व्यापारियों के शामिल होने की उम्मीद है।
इस आंदोलन को सफल बनाने के लिए व्यापारियों के अलावा ट्रांसपोर्ट, लघु उद्योग, किसान, हॉकर्स, उपभोक्ता और स्वयं उद्यमियों समेत स्वदेशी जागरण मंच को भी जोड़ा जाएगा।